भाई कैसे हो सब? सब बढ़िया सबके जीवन में? अरे कोई समस्या परेशानी प्रॉब्लम हो तो बताओ। हाँ सर परेशानी तो बहुत है। हाँ खैर अभी अपन पढ़ाई कर ले रहे हैं, अपन ने organic chemistry में घूमने का वो एक प्रोसीजर बनाया कन्वर्जन वाला, हाँ तो उसी को अपन फिर से एक और नया लेक्चर लेके आए उसका ही। अब उससे पहले अपन क्या देखेंगे ना, किसी किसी को अल्फा एच में दिक्कत आ रही थी। हाँ तो रही थी यार अल्फा एच में, हमें भी समस्या आ रही थी गुरुजी। तो सुनो, अल्फा एच मतलब कुछ नहीं, सिंपल है, उसके लिए तुम्हें तीन रिएक्शंस आनी चाहिए। कौन कौन सी? haloformreaction, aldolcondensation और Cannizaro. एक बात बताओ, अल्फा एच अपन और कहाँ देखते हैं? और सर हम वो हाइपर कॉन्जुगेशन वाला कोई सा इफेक्ट होता है सर, हाँ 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 goc में, वहाँ देखते हैं। अच्छा अब देखो अल्फा कार, पहले मैं तुम्हें तीन रिएक्शन बताऊंगा और वहीं पे हमें अल्फा एच को देखना है, तो उसको कैसे देखते हैं मैं पूरी बता दूंगा। अब पहले मेरी बात समझ, तुम्हें वो पेपर में इन तीन रिएक्शंस में ही घुमाएगा। अच्छा एल, कौन कौन सी? हेलोफॉर्म, एल्डोल और Cannizaro. अब मेरी बात समझ, haloformreaction कौन देता है? सबसे पहली बात एल्डिहाइड और कीटोन। अच्छा लेकिन सर हमने तो ये भी पढ़ा कुछ एल्कोहल भी दे देते हैं। अरे चीकू देते हैं, मानना हूँ एल्कोहल भी देते हैं, हमारा प्राइम फोकस किस पे होना चाहिए? एल्डिहाइड और कीटोन पे। अगर यहाँ से सवाल आ गया तो तुम्हें बनना चाहिए, ठीक है। haloformreaction कौन देता है? एल्डिहाइड और कीटोन। एल्डोल, एल्डोल कौन देता है? एल्डोल भी एल्डिहाइड और कीटोन देते हैं। और Cannizaro given by only aldehydes, ये चीज याद रख लेना। अगर तुमसे बोल दे कि Cannizaro कौन देगा, ऑप्शन में लिखा है एल्डिहाइड कीटोन ये सब बवाल चीजें, तुम्हें आंसर क्या लगाना है? ओनली एल्डिहाइड्स, ठीक है। तो Cannizaro कौन देता है? एल्डिहाइड देता है। अब अल्फा एच की बात आती है, अल्फा एच होते क्या है? अल्फा एच सर कोई से हाइड्रोजन होते हैं अल्फा? <laughs> नहीं नहीं, अल्फा, अल्फा हाइड्रोजन क्या होते हैं? जैसे मान लो तुम्हारे पास ये लगा कीटोमिथाइल ग्रुप लगा है, कीटोमिथाइल मतलब सी डबल बॉन्ड हो सी एच थ्री आर, हाँ तो ये अपना क्या है? फंक्शनल ग्रुप, बिल्कुल फंक्शनल ग्रुप है। इससे अटैच कार्बन क्या कहलाता है चीकू? अल्फा कार्बन, बिल्कुल कहलाएगा अल्फा कार्बन। और इस अल्फा कार्बन से अटैच हाइड्रोजन को क्या बोला जाता है? Alpha hydrogen. सिंपल था कि नहीं था? तो अब मेरी बात समझ, तुम्हें दिख जाएगा। कैसे दिखेगा कि यार कोई भी उसने कंपाउंड बना के दे दिया तुम्हें, जैसे मान लो उसने ये दे दिया C H three C H O, how, अब ये अपना क्या है? फंक्शनल ग्रुप, हाँ ये अपना फंक्शनल ग्रुप है। इससे अटैच कार्बन क्या होगा? Alpha carbon. इससे अटैच हाइड्रोजन क्या होंगे? Alpha hydrogen. तो तुम्हें यहाँ पे अल्फा हाइड्रोजन दिख गए कि नहीं दिख गए? हाँ सर दिख गए। अब, अब, अब कर लोगे कि नहीं कर लोगे? अच्छा अब याद रखना क्या है, haloformreaction, इसको और क्या बोलते हैं? आइडोफॉर्म टेस्ट के नाम से भी अपन जानते हैं, आप लोग पढ़ते हो इसको एल्डिहाइड कीटोन कार्बोक्सिलिक एसिड वाले चैप्टर में। तो haloformreaction दिखाने के लिए कंपाउंड के पास तीन अल्फा एच होने चाहिए। यदि तीन अल्फा हाइड्रोजन हैं तो वो haloformreaction देगा। सिंपल था, ठीक। कौन और कौन कौन देते हैं haloformreaction? Aldehyde और कीटोन। कोई कोई बोल रहा होगा मैं बार बार क्यों बोल रहा हूँ एल्डिहाइड कीटोन, बेटा सवाल यही पूछा है नीट में कि स्टेटमेंट लिख देगा, और इससे बहुत प्यारे सवाल बनते हैं स्टेटमेंट वाइज।
वो बस इतना बोल देगा कि हेलोफॉर्म के लिए कितने अल्फा एच चाहिए, हेलोफॉर्म कौन दिखाता है, एल्डिहाइड कीटोन, तो ये तुम्हें याद होना चाहिए, इसलिए मैं बार बार यही याद कराऊंगा तुम्हें, ठीक। अब एल्डोल की बात करें, एल्डोल कौन देता है, एल्डिहाइड और कीटोन। इसके लिए मिनिमम एक अल्फा एच होना चाहिए, अगर एक अल्फा एच भी है ना तो एल्डोल रिएक्शन कर देगा। अच्छा एल्डो, अब ये तुम्हें पता होगा एल्डोल कैसे चलता है, वो खैर मैं कन्वर्जन में बता भी दूंगा, ठीक। और Cannizaro, अब Cannizaro में नाम ही देख, एन मतलब नहीं, नो, अल्फा एच की जरूरी नहीं है, जीरो, अल्फा एच चाहिए ही नहीं, हमें चाहिए ही नहीं अल्फा एच। अच्छा तो अल्फा एच जीरो किसमें चाहिए, Cannizaro में। कौन देते हैं, ओनली एल्डिहाइड, ये चीज याद रख लेना, ठीक। अब भाई साहब कोई कोई बोल रहा होगा अल्फा एच जीरो कैसे होंगे सर, ऐसा तो कोई कंपाउंड ही नहीं होगा जिसमें अल्फा एच जीरो हो जाए। तो भैया सुनो, तुमने उसका नाम सुना होगा बेंजल्डिहाइड का, हाँ सर बिल्कुल सुना है बेंजल्डिहाइड का नाम। ये अपना कौन है, फंक्शनल ग्रुप, इससे अटैच कार्बन क्या कहलाएगा, अल्फा कार्बन। अब भैया चीकू इधर देखो, अल्फा कार्बन पे क्या तुम्हें हाइड्रोजन दिख रहा है? सर हमें कैसे दिखेगा, अरे भैया कार्बन की वैलेंसी कितनी होती है, चार होती है सर, हाँ तो ये कार्बन है, इसकी एक दो तीन चारों वैलेंसी कंप्लीट है, क्या हाइड्रोजन है इसके पास, नहीं है, तो अल्फा एच कितना है, जीरो। अच्छा फॉर्मेल्डिहाइड का नाम सुना है, इसमें भी अल्फा एच कितने होते हैं, जीरो। हाँ तो जिसमें अल्फा एच जीरो और वो एल्डिहाइड है वो Cannizaro दिखाएगा। अब Cannizaro में होता क्या है, रिडॉक्स होता है। रिडॉक्स मतलब एक को ऑक्सीडाइज करना है और एक को रिड्यूस करना है। कैसे करना है हम बता देंगे भैया, तुम टेंशन बिल्कुल मत लो। अच्छा अब आओ अपन किस पे, कन्वर्जन पे, और सवाल अपन ले रहे हैं सीधे नीट का। अच्छा नीट से ही अपन शुरुआत कर रहे हैं, नीट के सवाल से। चलो भाई ये अपना सवाल है। उसने देखो क्या बोला, एसिटाइलिन, इसका नाम तो सुना ही होगा आपने। हाँ सर बिल्कुल सुना है। अच्छा ये बताओ डबल बॉन्ड है ट्रिपल बॉन्ड है? सर हमें तो स्क्रीन में ट्रिपल बॉन्ड दिख रहा है। हाँ तो भाई नजरें स्क्रीन पर रखो और कहीं नहीं, ठीक। तो अपने पास ट्रिपल बॉन्ड है, इसको प्यार से क्या बोलते हैं, एसिटाइलिन। मैं तुमसे एक सवाल पूछता हूँ इनऑर्गेनिक से, थोड़ा सा रिलेट करते हैं, chemistry है यार, chemistry है, घूमते जाओ जितना घूम सकते हो। इनऑर्गेनिक में क्या यहाँ पे एसिडिक एच प्लस होगा इसके पास? है सर जी क्या होता है एसिडिक एच प्लस? अबे मतलब इसके पास थोड़ी एसिडिक नेचर होगी या नहीं होगी? तो याद रखना जब भी तुम एसिडिक स्ट्रेंथ देखते हो तो ये क्या होता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है परसेंटेज एस कैरेक्टर के। कहाँ पढ़ेंगे सर जी हम? जी आपने पढ़ा होगा केमिकल बॉन्डिंग में, नहीं तो पीरियोडिक क्लासिफिकेशन में आपने पढ़ा होगा। तो जितनी ज़्यादा परसेंटेज एस कैरेक्टर उतना ही ज़्यादा एसिडिक स्ट्रेंथ, ये याद करना है। अच्छा ऑर्गेनिक में अपन लोग क्या पढ़ते हैं कि एसिडिक स्ट्रेंथ जो है ना वो अगर वो वो लग जाते हैं कौन से इफेक्ट, आइस वो मीजोमेरिक और वो होते थे ना, हर inductive effect, mesomeric effect, hyper conjugation, हाँ सर होते थे। तो एसिडिक स्ट्रेंथ डायरेक्ट प्रोपोर्शन होती थी माइनस एम, माइनस एच और माइनस आई वाले ग्रुप के। इन्वर्स प्रोपोर्शन होती थी प्लस एम और प्लस एच प्लस आई के। ये कुछ याद है कि नहीं है? हाँ हाँ सर, मतलब अगर माइनस एम ग्रुप ज़्यादा है तो एसिडिक स्ट्रेंथ ज़्यादा होगी, मतलब लेने वाले अगर ज़्यादा हैं, हाँ सर तो माइनस एम, माइनस एम यही होता है ना भाई, लेने वाले, तो एसिडिक स्ट्रेंथ उतनी ज़्यादा होगी। अबे कुछ याद है कि तुम सब कंफ्यूज हो? अबे goc पढ़ो, यहाँ से डायरेक्ट सवाल आते हैं। तो अपना सवाल क्या था, उसने हमें बोला एसिटाइलिन है आपके पास, बिल्कुल एसिटाइलिन। अपन इनऑर्गेनिक में चले गए थे, अब वापस आते हैं ऑर्गेनिक पे। एसिटाइलिन था, एसिटाइलिन को आपने दे दिया dilute H two S O four, ठीक है, dilute H two S O four and H G S O four, ठीक है।
इसको अपन ने क्या दिया, dilute H two S O four, dilute H G S O four. तो उसने बोला था दो प्रोडक्ट बनेंगे, अच्छा उनका प्रोडक्ट का नाम बताओ, इतना सा सवाल था। 2000 देखना आप अपने नीट का ही है, अभी रीसेंट का, रीसेंट का ही 2-3 साल पहले का, ठीक। अपने पास एसिटाइलिन था, जब भी एसिटाइलिन को dilute H two S O four H G S O four देते हैं, वैसे अगर थोड़ा सा और अपन एडवांस चलें, जैसे जेई वाले जो हैं मेन्स और एडवांस वाले, उसमें यह भी पूछ देता है कि इसका कंसनट्रेशन कितना होता है और इसका कंसनट्रेशन कितना होता है। तो याद रखना one percent H G S O four होता है और forty two percent H two S O four होता है। अच्छा हाँ, इस, इस रिएक्शन का भी एक नाम है, एक इसका है कुर्चॉफ्स। अच्छा, इस रिएक्शन का नाम है कुर्चॉफ्स रिएक्शन। आप लोग पढ़ोगे बीएससी में जब आप सेकेंड ईयर थर्ड ईयर करोगे तब। तो देखो dilute H two S O four H G S O four जब भी आप दोगे एसिटाइलिन को, तो आपके पास सबसे पहला प्रोडक्ट जो बनता है उसको बोलते हैं ये इनॉल फॉर्म बनता है इसका। कौन सा फॉर्म सर? ये क्या होता है इनॉल फॉर्म? अरे सुनो, सब्र करो, ये अपना क्या बन गया, इनॉल फॉर्म। इनॉल क्या होता है ना, जब डबल बॉन्ड और एल्कोहल वाला ऑल एक साथ आ जाते हैं इसको बोलते हैं क्या, इनॉल फॉर्म। अच्छा इनॉल फॉर्म। अब तुम्हें एक चीज, तुमने टोटोमराइजेशन पढ़ा है क्या? हाँ सर पढ़ा है सर, हाइपर कंजुगेशन के बाद बताया था मास्टर ने टोटोमराइजेशन। तो इनॉल फॉर्म जो होता है ना वो अनस्टेबल होता है। अच्छा तो ये रैपिडली क्या कर जाता है, टोटोमराइज। अच्छा टोटोमराइज करेगा तो क्या बना देगा, C H three C double bond O C H three acetone. हाँ वो फुसफुस, हाँ जो सेंट में होता है, हाँ हाँ सर समझ गए, एसीटोन बना देगा। क्यों? और ये बना क्या है, कीटोफॉर्म। हाँ, कीटोफॉर्म क्या होता है चीकू, स्टेबल होता है। अब मेरी बात समझ, तुमसे सवाल क्या पूछेगा, जब भी तुम्हें एसिटाइलिन को dilute H two S O four और एच जी एस ओ फोर के साथ रिएक्शन कराओगे तो अपने पास क्या बनेगा, पहले बनेगा इनॉल फॉर्म। हाँ इनॉल फॉर्म, वो टोटोमराइज होगा जिससे बनेगा कीटोन। अब कोई कोई सोच रहा होगा एल्डिहाइड भी तो बन सकता था, बिल्कुल बन सकता था, अगर यहाँ दो कार्बन होते, हाँ जी, तो अपना क्या बनता, एसिटल्डिहाइड। अच्छा यहाँ पे बीच में OH लगा था तो कीटोन में कन्वर्ट कर दिया। अगर यहाँ पे OH मतलब टर्मिनल कार्बन पे होता, ये टर्मिनल कार्बन पे, तो वो एल्डिहाइड में कन्वर्ट होता। तो मेरी बात को समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे? हाँ सर समझ रहे हैं। अब मुझे एक बात बता चीकू, क्या ये हमारे पास कीटोन आ गया क्या? हाँ सर आ गया। अब अपन घूमने चलते हैं। कीटोन को यदि मैं हेलोफॉर्म रिएक्शन से पास करा दूं, हेलोफॉर्म रिएक्शन मतलब वही, अरे आई टू को एन ए ओ एच के साथ दे दो, दे दो, तो भैया हेलोफॉर्म कौन देता था, एल्डिहाइड और कीटोन। और अल्फा एच कितने चाहिए रहते थे, तीन। अरे अभी बोला था, याद है कि नहीं? ये देखो अल्फा एच कितने चाहिए, तीन। तो यहाँ तो मैं तीन अल्फा एच से, सर देखो जी अपना फंक्शनल ग्रुप है, हाँ जी, इससे बगल वाला कार्बन अल्फा कार्बन, इससे अटैच हाइड्रोजन अल्फा हाइड्रोजन। ये भाई साहब जित, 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 तीन अल्फा एच जहाँ है, तीन अल्फा एच जहाँ है, मतलब छह अल्फा एच है। हाँ तो दे सकता है भैया, तीन है ना, हाँ तो दे देगा। कौन सी रिएक्शन, हेलोफॉर्म रिएक्शन। तो चलो हेलोफॉर्म के रिएक्शन जब करोगे तो मैंने कैसे याद रखने का तरीका बताया था, इस कार्बन को पकड़ो और इसको आइडोफॉर्म में कन्वर्ट कर दो और बचे हुए को एसिड के सॉल्ट में। हैं सर जी का होता है? अरे तुम भी यार जी का होता है। ये वाले कार्बन को पकड़ा, इसमें सी एच आई थ्री लगा दिया, और जो बचा है अपने पास ये पूरा प्रोडक्ट, इसको किस में कन्वर्ट करना है, एसिड के सॉल्ट में। तो C H three C double O N A. अच्छा एसिड में कन्वर्ट मत करना चीकू, बहुत से लोग क्या करते हैं एसिड में कन्वर्ट कर देते हैं। अरे एन ए ओ एच क्यों दिया है, इसलिए दिया है ताकि ये एन ए आ जाए और एसिड बेस के साथ खेल जाए, एच वहाँ से निकल जाएगा, पानी निकल जाएगा और सोडियम का सॉल्ट बन जाएगा, ठीक है। अब मेरे को एक बात बता, क्या मैं सी एच आई थ्री को ए जी हीट से पास करा दूं क्या? ये तो अपन ने पहले भी देखी है रिएक्शन। अरे हाँ या ना भाई, हाँ हाँ देखिए सर, आइडोफॉर्म को जब मैं ए जी और हीट कर दूंगा तो क्या बनेगा? अरे बोल, तुम लोग यार बोलते ही नहीं हो कुछ। हाँ सर कैसे बोले, ऐसे टकटकाएं हम लोग स्क्रीन पे कि भाई साहब हमारी भी सुन लो। हाँ ठीक है ना, ये अपने पास क्या बन जाएगा, एसिटाइलिन। अब भाई साहब एसिटाइलिन को अगर मैं फिर से डाइल्यूट H G S O four और H two S O four दे दूं, अरे अभी ये ऊपर वाली रिएक्शन है, याद आ रही कि नहीं? यहाँ पे अपन ने किसको दिया था, प्रोपाइन को, यहाँ पे मैं किसको दे रहा हूँ, इथाइन को। हाँ अब चलो, अब अब तुम्हारा वो भी डाउट क्लियर हो जाएगा कि एल्डिहाइड कीटोन कैसे बनते हैं, ठीक है। अब मैंने इसको फिर से दे दिया क्या, dilute H two S O four and H G S O four. तो जैसे ही मैं ये रिएक्शन कराऊंगा तो सबसे पहले तो क्या बनेगा, कौन सा फॉर्म बनेगा चीकू, इनॉल फॉर्म। हाँ सर बना दो इनॉल फॉर्म। इनॉल फॉर्म, अरे नाम में याद कुछ रटते क्यों हो यार चीज़ों को, यही तो समस्या है तुम लोगों के साथ। इनॉल फॉर्म मतलब क्या हुआ, ईन और ऑल, हाँ जी बिल्कुल, डबल बॉन्ड और अल्कोहल, इनॉल फॉर्म बन गया। लेकिन ये होता कैसा था चीकू, अनस्टेबल। तो भैया वो बोलती थी हम नहीं खेल रहे, टोटोमराइज करा दो तो कछु सही हो जाए, तो भैया वो फटाफट कंपाउंड टोटोमराइज हो जाएगा। और टोटोमराइजेशन जब होता है ना तो हमारे पास क्या बन जाएगा चीकू, C H three C H O. अब ये भैया कोई कोई होगा कि जी आगे के लगे फटाफट सा कर रहा टोटोमराइज, होत का टोटोमराइज, तो भैया वो एक मतलब लेंदी चीज़ है। अभी बस आप इतना समझ लो, ये हाइड्रोजन यहाँ आ जाता है <laughs> और यहाँ पे डबल बॉन्ड आ जाता है, जिससे ये अल्कोहल बन जाता है, मतलब अल्कोहल एल्डिहाइड में कन्वर्ट हो जाता है। अच्छा अच्छा समझ गए, तो उतने से तुम्हारा काम चल जाएगा, नहीं तो अपन इसको एक अलग से देख लेंगे टोटोमराइजेशन को। अच्छा चलो, अब अपने पास क्या बन गया, एल्डिहाइड। अब मुझे एक बात बताओ, क्या मैं एल्डिहाइड को aldolcondensation करा सकता हूँ क्या? इसका aldolcondensation कराओ, टेन परसेंट के ओ एच दे दो, दे दो सर दे दो। टेन परसेंट के ओ एच के साथ जब भी कराओगे तो ये कौन सी रिएक्शन है, एल्डोल। यहाँ पे यदि मैं फिफ्टी परसेंट के ओ एच लिख देता ना, वो भैया इतने सुन लो, अगर मैं फिफ्टी परसेंट के ओ एच लिख देता तो कौन सी रिएक्शन होती, Cannizaro. अच्छा एल्डोल में कितने अल्फा एच चाहिए चीकू? एल्डोल में सर एक मिल जाए सर, उससे ही काम चल जाएगा। हाँ तो बिल, बिल्कुल मिल जाएगा। तो aldolcondensation जब आप रिएक्शन कराओगे, अब देख नाम में ही काम है, aldolcondensation, कंडेंसेशन मतलब दो मॉलिक्यूल चाहिए तुम्हें। अच्छा तो एक और मॉलिक्यूल ले लो C H three C H O का, ले लिया सर। अब इसके पास क्या है चीकू, अल्फा एच, अल्फा एच का अटैक करा दो इस वाले कार्बन पे, तो क्या बन जाएगा, रटना नहीं है। देखो ये सी एच थ्री है, ये सी एच, हाँ यहाँ पे यहाँ से हाइड्रोजन आया होगा इसके पास, तो क्या बन जाएगा, C H three C H O H. हाँ अरे ओ एच क्यों बना, ऑक्सीजन था, एक हाइड्रोजन यहाँ से आ गया तो ओ एच में कन्वर्ट हो गया। फिर बाकी बचा कुचा लिख दो C H two single bond C H O. मैंने पहले भी बोला था, इससे सवाल क्या पूछेगा कि जो एल्डोल का प्रोडक्ट होता है वो अल्फा हाइड्रोक्सी होता है या बीटा हाइड्रोक्सी होता है, तो याद रखना ये वाला अपना क्या है, फंक्शनल ग्रुप, इससे अटैच कार्बन अल्फा कार्बन, उसके बाजू वाला बीटा। तो बीटा हाइड्रोक्सी का जो प्रोडक्ट बनता है वो किसका होता है चीकू, aldolcondensation का, मैंने पहले भी बोला है। अच्छा मुझे एक और बात बताओ, इसको मैंने हीट कर दिया। अच्छा वैसे aldolcondensendensation पूरी रिएक्शन होती है, ये इंटरमीडिएट बनता है बीटा हाइड्रोक्सी। जैसे ही आप इसको हीट करते हो तो पानी निकल जाता है। जैसे ही पानी निकलेगा मतलब फुब्बारे निकल जाएंगे। तो पानी निकालना तो तुम्हें आता ही यार, एलिमिनेशन कराना। यहाँ से OH को पकड़ो और यहाँ से H को पकड़ो और अपने पास क्या बन जाएगा, C H three C H double bond C H single bond C H O. इसको प्यार से क्या बोलते हैं N C E R T, croton aldehyde. पढ़ा होगा आपने, हाँ सर बिल्कुल पढ़ा है क्रोटोन एल्डिहाइड। और क्रोटोन एल्डिहाइड इसको अपन बोलते हैं। ये अपना क्या था ना, कन्वर्जन का एक छुटमुट टाइप का था। अगले वीडियो में, नहीं तो वीडियो लंबा हो जाएगा, हाँ समझ रहे हो ना, तो अगले वीडियो में अपन इसको और देखेंगे। जब तक मस्ती से पढ़ाई करो, मिलते हैं आपसे बहुत जल्द, तब तक के लिए okay bye, love you all, bye bye.